स्पिनर अपनी शुरुवात कर रहे हैं स्पेल की लेकिन ओस साइड पर वैसा ही जमावड़ा जैसा पहले था तॉफ स्पिन के वेरियेशन से तंग करना चाहते हैं बल्ले बास को इसे कहते हैं बढिया फील्डिंग बल्ले बास एक-एक रण के लिए तरस रहे हैं मिडविगेट पे खड़े फील्डर के तरफ सीधा मारा ड्राईव दूसरा डालने का प्रयास तो कर रहे हैं लेकिन विकेट की आस क्या वो हो पाएगी आज बाहर की गेन अच्छा जज्जमेंट जाने दिया की परता इनके तरकश में बहुत सारे तीर दूसरा डाल के फील्डिंग यूनिट का बढ़िया प्रदर्शन अगर जीतना है तो फिर इस मोमेंटम को चालू रखना पड़ेगा इस टॉप बोलर की ये है टॉप स्पिन बढ़िया फील्डिंग बनले बास के पास रन लेने का मौकण है हवा में थोड़ी तेज है फिलिपर ये गेंद है चकित बल्ले बास कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पर बल्ले बास को थोड़ा क्रैंप किया एक और डॉट बॉल गेंद बास की बढ़िया गेंद लेकिन उससे भी बढ़िया डिफेंस अच्छी रिवर स्विंग में इस गेंद पर और इसे कहूंगा मैं रॉक सॉलिड डिफेंस आगे वाले पाउं को आगे की तरफ बढ़ाया और रक्षाक मकंदाज में खेला बोलर की ये बड़ी अपील लेकिन अमपायर ने कहा माता लगता है कि अब रिव्यू की तरफ जाएंगे जी बिल्कुल चुनौती दिया है उन्होंने ओन फिल्ड अमपायर के डिसीजन को थर्ड अमपायर की मांगी है मदब अमपायर का ओरिजिनल डिसीजन कायम रहेगा बढ़िया गेंद और मजबूर किया बल्लेवास को कि सिर्फ रक्षाक मकंदाज में खेला चेंज ऑफ पेस का प्लान है फास बोलर को बुलाया गया है अटैक में पूरी तरह से छका दिया है बल्लेवास को सटी गेंद डॉट गेंद ओ बढ़िया गेंद लेकिन उतना ही बढ़िया गेंद को छोड़ा गेंद पे तो मानने का प्रयास ही नहीं किया था शरीर का निशाना साधा सबरता भी मिले एक्शन में आम स्वीड में कोई बदलाव नहीं लेकिन गेंद आई है थोड़ा सा धी में बढ़िया स्लोर वन हैंकी पांचों उंगलिया मिलके बन जाती है मुठी और यही काम कर रही है ये टीम मुठभेड के लिए है तैयार फील्डिंग में है पूरे जाबास फील्डर और गेंद बास का अच्छा ताल मेल बढ़िया थोड़ कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पर सूझ बूझ के बगड़ा इस गेंद को फील्डर ने बढ़िया गेंद कोई रन नहीं फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो अब गोल्स दफिंगर लगता है कि अब रिव्यू की तरफ जाएंगे तौफे में दे गए अपनी विके फ़ड़ा सा इनको संभल के खेलना होगा और कोशिश करनी होगी कि अंत तक ये नाबाद रहे गेंद बढ़िया थी कठिन सवाल था लेकिन बढ़िया जवाब जाने दिया गेंद को कीबर के पास आगे वाले पाओं को आगे की तरफ बढ़ाया और रक्षाक मगंदाज में खेला समय है स्पिन के इंट्रोड़क्शन का शुरुआत कर रहे हैं और स्पिनर के साथ एक और एक ग्यारा होते हैं ये फील्लिंग यूनेट ने बता दिया है और पोजीशन को आसानी से रन लेने ही नहीं दे रहें मिड्विगेट पेखड़े फील्डर के तरफ सीधा मारा ड्राइव रन नहीं मिलेगा स्माश्ट जबर्दस हेट सूपर हेट केंद कोहल के से धकेला है मिड्विगेट के रीजिन में प्रेजबार बड़े शॉट का प्रेयास अब यहां तो भागने की भी ज़रूरत नहीं आज तो बहुत मेहनत मशकर करनी होगी बल्ले बाज को क्योंकि रन आसानी से यह फील्डर देगा नहीं चतुराई भरा मिश्रन गेंद बाज को फिर नहीं मिला रूम खामोश वो है और स्कोर बोर्ड भी अटैक इस बेस्ट फॉर्म अफ डिफेंस और यही कर रही है फील्डिंग उनिट ओवर्स्टेपिंग यानि की ओवर में एक्स्ट्रा बॉल नो बॉल बिसाइड की है अमपाय में इस मौके को चौके में किया तब्दील ओवर्गो गिया समाथ लंज ब्रेक का है समय दोनों टीम्स को मिलेगा थोड़ा सा आराम आफ साइड पे अभी भी फील्डर्स का जमावड़ा है स्पिनर के हाथ में है गेन देखते हैं कैसा बुगते हैं यह जार दूसरा डालने का प्रयास तो कर रहे हैं लेकिन विकेट की आस फील्डर ने जान जोग दिया इस गेंद को रोगने के लिए आज आसानी से रन मिलेंगे नहीं बल्लेबाज को थोड़ा क्रैंप किया एक और डाट बॉट वासा गेंद को हवा में फ्लाइट दी है टॉप स्पिन का किया है इस तमार इस बार भी डिफेंस करने का ही फैसला किया फड़ा नीचे की तरफ रही है गेंद चतुराई वाली बोलिंग गेंद बाज की एक बार फिर मजबूर किया बल्लेबाज को डिफेंस करने के लिए बढ़िया गेंद बाजी इसे कहते हैं बढ़िया फील्डिंग बल्लेबाज एक एक रन के लिए तरस रहे हैं हवा में तेज जरूर थी लेकिन मिला अत्रिक उच्छाल यह है टॉप स्पिनर की खास्पा आउट का इशारा अंपायर की तरफ से और सेलिब्रेशन अंपायरिंग डिसीजन से बल्ले बाज गेंदबाज की बढ़िया गेंदबाजी बल्ले बाज का खाता खुला ही नया खिलारी मादां को अब कोशिश करनी है इनको की अंध तक जमे रहें और टीम को ले जाएं सेफटी तक चतुर है गेंदबाज दूसरे से चखाया बल्ले बाज को खुर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो स्पिनर अपनी शुरुबात कर रहे हैं स्पेल की लेकिन आफ साइड पर वैसा ही जमावडा जैसा पहले था फिल्डिंग यूनिट का बढ़िया प्रदर्शन अगर जीतना है तो फिर इस मोमेंटम को चालू रखना पड़ेगा बनले बाज के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश बिजली की तरह कॉंधे इनके पैर और जड़ दिया है एक और चौका स्टाइलिश सबका बढ़िया प्रदर्शन फिल्डर ये 24 कैरेट खरा सोना है तरह से दोड़ से टोड़े पैर गड़ेगा जड़ी तरह फिल्डर के से घड़ेट खराण के बढ़ खराण के बढ़िया खराण दोड़ेगा बढ़ ऐसोना है जवतिजा नहां बढ़। फिल्डर ने जान जोग दिया इस गेंद को रोखने के लिए आज आसानी से रन मिलेंगे नहीं आफ साइट पे अभी भी फिल्डर्स का जमावड़ा है स्पिनर के हाथ में है गेंद देखते हैं कैसा बुनते हैं यह जान सूपर्ब दूसरा अटैक इस दे बेस्ट फॉर्म अफ डिफेंस और यही कर रही है फ्रील्डिंग यूनिट मिड्विकेट पे खड़े फिल्डर के तरव सीधा मारा ड्राइव रन यह दूसरा क्या अच्छी पहल करते हैं सूझ बूझ के बगड़ा इस गेंद को फिल्डर ने यह तो थोड़ी सी खराब सी गेंद नो बॉल का इशारा मिलेगी फ्री हिट सूपब दूसरा एक को किया दो में तब्दील बढ़िया रनिंग बिट्वीन दुट्विकेट्स चतुर है गेंद बाज दूसरे से छकाया बल्ले बाज को तॉफ स्पिन के वेरियेशन से तंग करना चाहते हैं बल्ले बाज को अच्छा प्रेयास रिस बाज बड़े शॉट का प्रेयास बड़िया फील्डिंग बल्ले बाज के पास रन लेने का मौकन है तॉफ स्पिन के वेरियेशन से तंग करना चाहते हैं बल्ले बाज को इसे कहते हैं बड़िया फील्डिंग बल्ले बाज एक एक रन के लिए तरस रहे हैं आफ साइट पे अभी भी फील्डर्स का जमावड़ा है स्पिनर के हाथ में है गेन देखते हैं कैसा बुगते हैं ये जाल बोलर बहुत कॉन्फिटेंट है कि इस बार तो बल्ले बाज गया बोलर बहुत निराश है इस डिसीजन से जी हाँ डिसीजन रिव्यू पीसरा अंपायर इन्वोर्फ अपील को नकार दिया है अंपायर ने नौट आउट करार दिया है सही ठिकाने पर गेन बल्ले बाज खामोश एक बार फिर मजबूर किया बल्ले बाज को डिफेंस करने के लिए अपर या गेनवाजी पिक्चर पर्फेक्षों झाल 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 एक्शन में ज्यादा बदलाब नहीं लेकिन गेंद की गती में परिवर्त है स्लोर वान कुछ गेंदों को छेड़ने में नहीं छोड़ने में ही होती है भलाई समझते हैं बल्ले बास चेंज ओफ पेस का प्लान है फास बोलर को बुलाया गया है अटैक में सबका बढ़िया प्रदैशन फिलीडर ये चौबिस कैरेट खरास होना है पिछ में थोड़ी सी मदद मौझूद है और गेंद बास के हाथ में रिवर्स विंका जादी एक और एक ग्यारा होते हैं ये फिल्लिंग यूनेट ने बता दिया है और पोजीशन को आसानी से रन लेने ही नहीं दे रहे अब यहां तो भगने की भी ज़रूरत नहीं है बोलर को अलगिदा कहा है चौके के साथ पी ब्रेक का समय होने ही वाला है ठैरे खोना नहीं चाहेंगी दोनों टीम्स समय है स्पिन के इंट्रोड़क्शन का शुरुवात कर रहे हैं और स्पिनर के साथ यह है दूसरा क्या अच्छी पहल कर पाएंगे बनले बास बहुत आशा के साथ गेन थमाई थी गेंदबास को गेम प्लाइन को नहीं किया है फॉलो निराश है खप्तान तेज जरूर थी लेकिन मिला अतरिक उच्छाल यह है टॉप स्पिनर की खासबाद सही ठिकाने पर गेन बनले बास खामोश फ्लिपर डाली तेजी से अंदर बल्ले बास संकटन रॉकेट आम है इस फील्डर का और एक्यूरेट भी डिरेक्ट है दो रन से अपनी गाड़ी को आगे बढ़ाया है तो असा परिशान किया है गेंदबास को इनके तरकश में बहुत सारे तीर दूसरा डाल के आज तो बहुत मेहनत मशक्कत करनी होगी बल्ले बास को क्योंकि रन आसानी से ये फील्डर देगा नहीं आसा गेंद को हवा में फ्लाइट दी है डॉक स्पिन का किया है इस्तमार स्क्वैल एक की तरफ खेलना चाहते थे लेकिन गेंद गई है मिड विकेट शेतर में दूसरा डालने का प्रयास तो कर रहे हैं लेकिन विकेट की आस क्या वो हो पाएगी आज इस मौके को चौके में किया तब्दील और गोगिया समा स्पिनर अपनी शुरुवात कर रहे हैं स्पेल की लेकिन आफ साइड पर वैसा ही जमावड़ा जैसा पहले थे इनके तरकश में बहुत सारे तीर दूसरा डाल के फील्डिंग यूनिट का बढ़िया प्रदर्शन अगर जीतना है तो फिर इस मोमेंटम को चालू रखना पड़ेगा पांचों उंगलिया मिलके बन जाती है मुठी और यही काम कर रही है ये टीम मुठभेड के लिए है तैयार फील्डिंग में है पूरे जाबास एक और बढ़िया गेस टॉप बोलर की ये है टॉप स्पिन आज तो बहुत मेहनत मशक्कत करनी होगी बल्ले बास को क्योंकि र अंडरस्टैन्डिक तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गति गुसरा डालने का प्रयास तो कर रहे हैं लेकिन विकेट की आस क्या वो हो पाएगी आज रोगने की कोशेश कोशेश नाकाम्याब एक और चार्ट ये है दूसरा क्या अच्छी पहल कर पाएंगे बल्ले बास पांचों उंगलिया मिलके बन जाती है मुठी और यही काम कर रही है ये टीम मुठभेड के लिए है तैयार फिल्डिंग में है पूरे जाबास कप्तान में मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पार बढ़िया खेनले का अंदाज जाने दिया है गेंद को कीपर के पास आगे वाले पाउं को आगे की तरफ बढ़ाया और रक्षात्मक अंदाज में खेला सबका बढ़िया प्रदाशन फिल्डर ये 24 कैरेट खरास होना है गेंद थोड़ी सी पुरानी है और रिवर स्विंग में ये महारती है अच्छी गेंद को स्विंग करवाए खास है ये गेंद बाज रिवर स्विंग कराने में महिर है ये गेंद बाज जबर्दस शॉर्ट डाउन दा ग्राउंड दे कर जाएगा चौका स्क्वेल लेक की तरफ खेलना चाहते थे लेकिन गेंद गई है मिड़ विकेट शेत्र में और इसे कहूंगा मैं रॉक सॉलिड डिफेंस बोलिंग चेंज का है समय वैसे तो इनके नाम के आगे मीडियम पेसर लिखा है सूप अब दूसरा बड़िया फील्डिंग बल्लेबास के पास रन लेने का मौकन है सटी गेंग डॉट गेंग इस टॉप बोलर की यह है टॉप स्पिन हर डॉट गेंग के साथ प्रेशर बढ़ता हुआ यह है दूसरा क्या अच्छी पहल कर पाएंगे बल्लेबास सूजबूज के बगड़ा इस गेंग को फील्डर ने फड़ा नीचे की तरफ रही है गेंग चतुराई वाली बोलिंग गेंग गेंग बास की बढ़िया गेंग और मजबूर किया बल्लेबास को कि सिरफ रक्षात्मगंदाज में खेला चतुर है गेंग बास दूसरे से छकाया बल्लेबास को फील्डर ने जान जोग दिया इस गेंग को रोकने के लिए आज आसानी से रन मिलेंगे नहीं कप्तान ने गेंग दी है ओफ स्पिनर को विकेट की है मन्शा क्या उस पे खरे उतरेंगे गेंग गेंग बास सूपब दूसरा बल्लेबास के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश हवा में तेज जरूर थी लेकिन मिला अतरिक उचाल ये है टॉप स्पिनर की खास्पा बढ़िया जज्जमेंट तेज रनिंग बढ़िया रन बटोरा बल्लेबास उने सबस्ट्रूर अझधा कि अभी मजध छोड़ी अफण फ। अबट। थी थी Jamie खाज जूब अबब तोर दो आज जूब अब टूब मेड़ा आजूब टूब एक जूब टूब आजू एक जूब टूब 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 झाल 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 झाल